Hello hello, good evening all of you, good evening all of you. तो बेटा आज स्टार्ट करते हैं स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल का cockroach वाला पार्ट, ठीक है। कोशिश करेंगे इसको 40 टू 45 मिनट के अंदर पूरा cockroach कंप्लीट कंटेंट के साथ, कंप्लीट एनसीईआरटी के साथ आपके ब्रेन में एकदम सेट हो जाए। कंटिन्यू करते हैं बेटा। तो आज लेक्चर टू है हमारा, तो आज टॉपिक क्या क्या रहेगा, ठीक है। Cockroach Morphology कवर करने वाले हैं आज हम, साथ साथ में इसकी एनाटॉमी पूरी कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एनसीईआरटी की दो तीन लाइन जो फर्स्ट पैरा से आ जाती हैं, ठीक है। एक तो साइज ध्यान रखना है इसका, ठीक है। जब cockroach की बात आएगी तो cockroach का साइज अलग ध्यान रखना है, और जो आपके सिलेबस में cockroach है पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना, उसका साइज थोड़ा सेपरेट दे रखा है, देन उसको भी याद रखना है, ठीक है। तो कंटिन्यू करते हैं बेटा। तो सबसे पहले हम साइज की बात कर रहे हैं, तो साइज के अंदर जो नॉर्मल cockroach का साइज है, ठीक है, वो वन अपॉन फोर इंचेस से लेकर के थ्री इंचेस, अगर सेंटीमीटर में पूछेगा तो 0.6 से लेकर के 7.6 सेंटीमीटर। क्लियर है बिल्कुल। तो ये तो साइज पे क्वेश्चन बनेगा। दूसरा क्वेश्चन बनेगा, जो cockroach होते हैं ऑल ओवर बर्ड मिलते हैं, डैम प्लेसेस पे मिलते हैं और काफी डिसीज के लिए वेक्टर का भी काम करते हैं। एक दो बार रिपीट हुआ है, इज डिट्टो सी लाइन, ठीक है। ये पूरा का पूरा ध्यान रखना है आपको। नॉक्टर्नल होता है, ओमनीवोर्स होता है। नॉक्टर्नल समझते हो, रात्रिचर, यानी नाइट के टाइम पर जो एक्टिव होते हैं वो नॉक्टर्नल होते हैं, दिन के टाइम पर जो एक्टिव होते हैं वो डायूर्नल होते हैं, ठीक है। और ओमनीवोर्स कुछ भी खा जाता है, यहां तक कि अपनी स्पीसीज को भी खा जाता है, इसको बोलते हैं कैनिबलिज्म। क्या बोलते हैं? कैनिबलिज्म, ठीक है। इसके अलावा डैम प्लेसेस पर रहता है, थ्रू आउट द वर्ल्ड रहता है। They have become resident of the human home and thus are serious pest for, समझ रहे हो भाई, सीरियस पेस्ट किसके लिए, and vector for several disease. बस इस पैरा से एक लाइन है, फटाक से मैंने रिवीजन करा दी है, क्वेश्चन अक्सर कर पूछ लेते हैं। सेकंड पैरा से अगेन मैंने बताया कि सिलेबस में कौन है, पेरीप्लानेटा अमेरिकाना। पेरीप्लानेटा अमेरिकाना। अगर पेरीप्लानेटा अमेरिकाना की बात करता हूं तो अगेन इसका साइज 34 से लेकर के 53 मिलीमीटर, साइज नहीं भूलना है, 34 टू 53 मिलीमीटर। विंग्स यहां मेल और फीमेल दोनों ही सेक्स में होते हैं, विंग्स मेल और फीमेल दोनों ही सेक्स में देखने को मिलेंगे, ये ध्यान रखना है आपको, नंबर वन। नंबर टू आपको ध्यान रखना है, अगर मैं पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना की बात करता हूं, इसकी एक्सटर्नल एक्सोस्केलेटन या एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं, वो काइटिन से मिलकर बना होता है, काइटिनियस एक्सोस्केलेटन, ठीक है। तो अगर हम इसके एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं, जो काइटिनियस होता है बेटा, ठीक है, काइटिनियस एक्सोस्केलेटन, इसको हम बोलते हैं स्क्लेराइड्स।
काइटिनियस एक्सोस्केलेटन होता है, ठीक है। जिन प्लेटों से मिलकर बना, बनता है उन प्लेटों को हम स्क्लेराइट्स बोलते हैं। इसी से रिलेटेड मैं बता देता हूं एक्सोस्केलेटन, जो आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। एक्सो, एक्सोस्केलेटन जो होता है वो काइटिनियस होता है, हमने अंडरलाइन कर ही दिया। और इन प्लेट्स को बोलते हैं, इस पर क्वेश्चन आएगा, स्क्लेराइट्स। अगर मैं स्क्लेराइट्स की बात करता हूं तो यहां बेटा कितने टाइप के स्क्लेराइट्स हो सकते हैं? टोटल फोर स्क्लेराइट्स हो सकते हैं, ध्यान रखना है आपको। टोटल फोर स्क्लेराइट्स हो सकते हैं, चार प्लेट। इन चारों प्लेटों की अगर बात की जाए तो समझना मेरी बात, ये आपस में जुड़े नहीं होते इस तरीके से। फोर प्लेट होंगे जो आपस में कनेक्टेड नहीं होंगे। फोर प्लेट होते हैं, एक डोर्सल साइड, वेंट्रल, दो लेटरल। इनको आपस में कनेक्ट करने के लिए कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जो जॉइंट का काम करते हैं। इनको आपस में कनेक्ट करने के लिए जॉइंट का काम करते हैं, ठीक है। इनको बोलते हैं ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन, समझ रहे हो, क्योंकि जॉइंट बना रहे हैं, ऑर्थो बना रहे हैं, so it is called arthroidal membrane. Clear है बिल्कुल। तो हर एक सेगमेंट में बॉडी क्या होगी, सेगमेंटेड होगी। हर सेगमेंट में फोर प्लेट्स होते हैं, dorsal, ventral to lateral exoskeleton के अंदर। और अगर हम डोर्सल प्लेट की बात करते हैं, डोर्सल प्लेट को हम क्या बोलते हैं, डोर्सल। नीचे क्या होगा, वेंट्रल, बगल में क्या होगा, लेटरल। तो डोर्सल प्लेट को हम क्या बोलेंगे, वेंट्रल को क्या बोलेंगे, कैसे याद रखोगे, वेंट्रल साइड स्टर्ना होता है, स्टर्नम, तो वेंट्रल साइड स्टर्नम होता है, तो यहां भी स्टर्ना बोलोगे, स्टर्नाइट्स या टर्गाइट्स। और लेटरल साइड प्लूरॉन, बस। तो लेटरल साइड जो प्लेट होते हैं प्लूरॉन, डोर्सल साइड टर्गाइट्स या टर्गा, स्टर्नाइट्स या स्टर्ना। और इनको कनेक्ट करने के लिए जो मेम्ब्रेन होती है जॉइंट का काम कर रही है, इनके बीच में जॉइंट, क्योंकि ये सारी प्लेट एक दूसरे के ऊपर आर्टिकुलेट करते हैं, समझ रहे हो ना मेरी बात। इसको बोलते हैं ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन, ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन या आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन, आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन भी बोल सकते हो, ठीक है। और यहां टर्गा को स्टर्ना से जोड़ने के लिए कुछ मसल्स भी होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, टर्गोस्टर्नल मसल्स, टर्गोस्टर्नल मसल्स।
टर्गो स्टर्नल मसल्स। तो टर्गोस्टर्नल मसल्स टर्गा को स्टर्ना से जोड़ेंगे, इन चारों प्लेटों को और इन जॉइंट्स को बनाने वाली प्लेट पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन के बारे में यहां पर भी दे रखा है, समझ गए ना मेरी बात। पूरी बॉडी को हमने थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, ठीक है, थ्री पार्ट में डिवाइड किया है। किस किस पार्ट में डिवाइड किया है? बॉडी सेगमेंट्स की बात करते हैं, head, thorax and abdomen. Head, thorax and abdomen. अगर मैं हेड की बात करता हूं, कंडीशन दो है, एम्ब्रियो और एडल्ट। Embryo and adult. अगर हम एम्ब्रियो में पूछते हैं number of segment in head, तो क्या कितने बताने वाले हो भाई? एम्ब्रियोनिक स्टेज में सिक्स होते हैं, जो एडल्ट में जाकर के फ्यूज हो जाते हैं, सिंगल सेगमेंट रह जाएगा। थोरैक्स में एम्ब्रियोनिक में थ्री, एडल्ट में भी थ्री, कोई फ्यूजन नहीं हुआ। हाँ, एब्डोमेन में एम्ब्रियोनिक स्टेज में इलेवन सेगमेंट होते हैं, जो एडल्ट में जाकर के ओनली टेन सेगमेंट रह जाते हैं। तो एडल्ट में टोटल सेगमेंट कितने होते हैं? फोर्टीन। और एम्ब्रियोनिक स्टेज में टोटल सेगमेंट कितने होते हैं? टोटल, ठीक है, ट्वेंटी सेगमेंट्स। क्लियर है? याद रखना है आपको total number of segment head, thorax, abdomen. NCERT, NCERT में ये दे रखा है हेड वाला रीजन, कितने सेगमेंट फ्यूज होने से एडल्ट में हेड बनता है, ठीक है, सिक्स सेगमेंट आपस में फ्यूज होकर सिंगल सेगमेंट में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब हेड को लेके चलते हैं भाई। हेड में सबसे पहले हम समझेंगे हेड की कवरिंग और माउथ पार्ट। इंपॉर्टेंट नहीं है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो समझना मेरी बात, कवरिंग भाई हेड की बात करते हैं तो हेड को बनाने के लिए एक डोर्सल प्लेट होगी, एक वेंट्रल प्लेट होगी, दो लेटरल प्लेट होंगे, एक फ्रंट पर प्लेट लगी होगी ना। तो ऊपर वाली प्लेट को हम क्या बोलने वाले हैं? वर्टेक्स। नीचे वाली प्लेट को क्या बोलने वाले हैं? क्लाइपियस। लेटरल साइड में क्या बोलने वाले हैं हम? जीनू, ठीक है। फिर से बोल रहा हूं, लेटरल साइड, सॉरी जीना बोल सकते हो, लेटरल साइड में जीना, लेटरल साइड में जीना, वर्टेक्स, क्लाइपियस, और फ्रंट पर कौन सी होगी? फ्रॉन्स। इससे एक बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है, जिसको हम हेड बोलते हैं। तो हेड की कवरिंग समझ में आ गई, वर्टेक्स, क्लाइपियस, जब समझ रहे ना मेरी बात, जीना और फ्रंट पर फ्रॉन्स। क्वेश्चन आता है कि माउथ पार्ट अटैच विद, तो माउथ पार्ट लोअर साइड में होंगे, mouth part attach with clypeus, तो क्लाइपियस से माउथ पार्ट अटैच होते हैं, mouth part attach with clypeus, ठीक है। बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के माउथ पार्ट होंगे बेटा, ये क्वेश्चन आता है। Cockroach के mouth part biting and chewing, खाने और चबाने वाले। माउथ पार्ट में लेब्रम, लेबियम, हाइपोफेरिंक्स, मैक्सिला और मैंडिबल, समझ रहे हो? लेब्रम, लेबियम, लेबिल, लेबिल कहां होता है? अंदर होता है। तो लोअर लिप्स को लेबियम बोलते हैं, अपर लिप्स को लेब्रम बोलते हैं।
दोनों लिप्स के बीच में टंग, टंग को क्या बोलेंगे? हाइपोफैरिंक्स। टंग को क्या बोलेंगे? हाइपोफैरिंक्स, समझ रहे हो? और अपर जॉ को मैक्सिला, लोअर जॉ को मैंडिबल, सिंपल, ठीक है। तो अपर लिप, लोअर लिप, ठीक है, हाइपोफैरिंक्स, टंग, मैक्सिला, समझ रहे हो? ये अपर जॉ है, सेंसरी पल्प होते हैं इसमें। ऐसी लोअर जॉ को मैंडिबल कहते हैं, लोअर जॉ काइटिनियस टीथ होते हैं इसके अंदर, समझ रहे हो? जिसमें अगर मैं मैक्सिला और लेबियम के स्ट्रक्चर की बात करता हूं तो लेबियम जो लोअर लिप होता है ना, इसमें भी पल्प होते हैं, sensory pulp. It is also contain sensory pulp, तो इसको हम सेकेंडरी मैक्सिला भी बोल देते हैं, समझ रहे हो? लैब्रम और लेबियम पर बहुत क्वेश्चन बनता है। अपर कौन सा है, लोअर कौन सा है? लेबियम लोअर। सेकेंडरी मैक्सिला कौन होती है? लेबियम। क्यों? क्योंकि यहां पर भी सेंसरी पल्प होता है, सेम मैक्सिलरी पल्प की तरह, ठीक है। तो ये माउथ पार्ट पांचों याद रखने हैं बेटा आपको, ठीक है। किस टाइप के होते हैं, किस प्लेट से कनेक्टेड होते हैं, हेड में ये ध्यान रखना है। अब ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, आपको समझना होगा, ठीक है। लैब्रम, लेबियम, पल्प लगे हुए हैं इसके अंदर, सेकेंडरी मैक्सिला, मैक्सिला में भी पल्प होते हैं, हाइपोफेरिंक्स, टंग और मैंडिबल में काइटिनियस टीथ देखने को मिलते हैं, ठीक है। पूरा कंप्लीट हेड बता दिया है। कंपाउंड आइज, कंपाउंड आइज, ठीक है, एक्चुअल में यही विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Ocellus, simple eyes, antennae, maxilla, mandible, labrum, labium, position मत भूलना भाई, आगे मैंडिबल आगे होगा, समझ रहे हो, और लैब्रम और लेबियम में कंफ्यूजन होगा, लेबियम पी, लेबिल पीछे होगा, लैब्रम आगे होगा, लैब्रम आगे होगा तो लेबियम पीछे होगा। मैक्सिला यहां समझना है, मैक्सिला पीछे होगी, मैंडिबल आगे होगा, ठीक है। आपको समझ में आएगा इस तरीके से, ये इन पर क्वेश्चन बन जाता है। आगे चलते हैं। अब हेड में कवरिंग समझ में आ गई, माउथ पार्ट समझ में आ गए, और हेड में क्या याद रखना है, पोजीशन क्या है हेड की। भाई हेड जो होता है, हेड जो होता है बॉडी एक्सिस के ठीक 90 एंगल पे लगा होता है, बॉडी एक्सिस के 90 एंगल पर, तो उसको बोलते हैं हाइपोग्नेथा। हाइपो माने नीचे, नेथा माने जॉ। इसका जो नेथा होता है वो नीचे होता है, हाइपो माने नीचे, नेथा माने जॉ, तो इस कंडीशन को बोलते हैं हाइपोग्नेथस कंडीशन। समझ रहे हो क्या बोलने वाले? हाइपोग्नेथस पोजीशन, 90 एंगल पे फोल्डेड होता है। हेड में और क्या होता है? एंटीने होते हैं, एंटीने होते हैं, सेंसरी होते हैं, ठीक है, सेगमेंटेड होते हैं, वन पेयर होते हैं, सेंसरी रिसेप्टर्स लगे होते हैं। मेन काम क्या होता है एंटीने का? मॉनिटरिंग द एनवायरनमेंट। एनसीईआरटी की लाइन, एंटीने की हेल्प से क्या करता है? एनवायरनमेंट को मॉनिटर करता है, मॉनिटरिंग द एनवायरनमेंट, ठीक है। तो हेड में क्या क्या हो गया? हेड की कवरिंग हो गई, हेड के माउथ पार्ट हो गए, हेड की पोजीशन हो गई, हेड पर एंटीने हो गए, और हेड पे एंटीने के बाद क्या हो गया? हेड का आईज, आईज और बचे, आईज दो थे, simple eyes, compound eyes. Simple eyes ocellus vestigial होते हैं। कंपाउंड आईज की अगर बात करते हैं तो it is responsible for vision.
देखने के लिए कंपाउंड आईज वन पेयर होते हैं। कंपाउंड कंपाउंड का मतलब जो छोटे छोटे यूनिट के मिलने से बन रहा है। कंपाउंड, समझ रहे हो? तो उस यूनिट को क्या बोलने वाले हो? यूनिट को बोलने वाले हो ओमेटीडिया। यूनिट को क्या बोलने वाले हो? Ommatidia. 2000 ommatidia present in each eyes. Clear है बिल्कुल? 2000 ommatidia present in each eyes. तो जहाँ विजन कैसा होगा? छोटी छोटी यूनिट के मिलने से बन रही है आईज। हर यूनिट अपना अलग इमेज बनाएगी और छोटी छोटी इमेज के मिलने से एक बड़ी इमेज बनती है। इसको बोलते हैं मोज़ैक। क्या बोलते हैं? मोज़ैक। गेम भी खेला होगा, बचपन में छोटे थे तो छोटी छोटी चीजों को जोड़ करके इमेज बनाते थे, उसको मोज़ैक बोलते हैं। इसलिए यह भी क्या करता है, अपनी छोटी छोटी कंपाउंड आईज से, भाई आप सामने खड़े हो जाओगे ना तो आपके ये टू थाउजेंड टुकड़े कर देगा एक आँख से। ये सारे टू थाउजेंड पीसेस ब्रेन में जाकर के जुड़ते हैं और तब एक इमेज बनती है। ऐसी इमेज को मोज़ैक बोलते हैं। तो किस टाइप का विजन होगा? मोज़ैक। इमेज कैसी होगी? एपोजिशन, नॉन ओवरलैपिंग। जितने भी नॉक्टर्नल एनिमल होते हैं उनमें जो इमेज होती है ना धुंधली होती है, सुपर इंपोज। ये ध्यान रखना है, नॉक्टर्नल होते हुए भी, नॉक्टर्नल होते हुए भी एपोजिशन इमेज बनाता है, नॉन ओवरलैपिंग इमेज बनाता है, बहुत बड़ी बात है। तो कंपाउंड आइज में ध्यान रखना है, कंपाउंड का मतलब छोटे छोटे टुकड़ों के मिलने से बन रही है, ओमेटीडिया के मिलने से बन रही है। 2000 ommatidia present in each eyes, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। विजन किस टाइप का होगा? मोज़ेक होगा। इमेज कैसी होगी? एपोजिशन होगी। डायरेक्ट इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाता। क्लियर है बिल्कुल? तो हेड वाला रीजन आपका यहाँ कंप्लीट हो जाता है। अब बात कर लेते हैं थोरैक्स। कितने सेगमेंट में डिवाइड किया thorax? Three, prothorax, mesothorax, metathorax. Prothorax, mesothorax, metathorax. Clear है बिल्कुल? अब थोरैक्स में दो चीजें होती हैं, ठीक है, दो समझनी होगी, एक तो विंग्स और एक लेग। विंग्स की बात करते हैं तो ध्यान रखने टू ही पेयर होते हैं विंग्स के, फोर विंग्स और हाइंड विंग्स, जबकि लेग के थ्री पेयर होते हैं और हर सेगमेंट में वन वन पेयर मिलता है। तो थोरैक्स में हम बात करने वाले हैं, कितने प्लेट हो गए? थ्री प्लेट हो गए, प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स। समझ रहे हो? प्रोथोरैक्स एक प्लेट से ढकी हुई होती है, इसको क्या बोलते हैं? प्रोनोटम। प्रोथोरैक्स एक प्लेट से ढकी हुई होती है, इस प्लेट को हम क्या बोलते हैं? प्रोनोटम। समझ रहे हो? ये देख रहे हैं ना, प्रोनोटम। प्रोनोटम एक प्लेट है जो प्रोथोरैक्स को पूरा कवर्ड किए हुए है, इसको हम क्या बोलते हैं? प्रोनोटम। इस पर क्वेश्चन आता है, इस साल भी टेगमिना पर क्वेश्चन आया हुआ था, टेगमिना इलाट्रा, फोर विंग्स को बोलते हैं, फोर विंग्स को।
फोर विंग्स को टैगमिना लाट्रा बोलते हैं। तो प्रोनोटम समझ में आ गया, प्रोथोरेक्स की कवरिंग को प्रोनोटम बोलते हैं। क्लियर है बिल्कुल? चलो, तो प्रोथोरेक्स की कवरिंग को हम क्या बोलते हैं? प्रोनोटम। क्या प्रोथोरेक्स में विंग्स जुड़े होते हैं? क्रॉस। प्रोथोरेक्स में विंग्स नहीं होते, क्वेश्चन आता है, प्रोथोरेक्स में विंग्स नहीं होते, वन पेयर मीजो में होते हैं और वन पेयर मेटा में होते हैं, ठीक है। वन पेयर मीजो में होते हैं, वन पेयर मेटा में होते हैं। जो मीजो में विंग्स होते हैं बेटा वो स्ट्रांग होते हैं, काइटिनियस होते हैं फॉर प्रोटेक्शन। और किसका प्रोटेक्शन करना होता है यहां पर? हाइंड विंग्स। समझ रहे ना मेरी बात? जो मेटा में वन पेयर दिख रहे हैं ना, वो मेम्ब्रेनस हैं, थिन होते हैं, फ्लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इनके प्रोटेक्शन के लिए क्या होता है यहां पर? आप बोलोगे टेगमिना इलाट्रा, टेगमिना इलाट्रा, इसको फोर विंग्स भी बोल सकते हो, टेगमिना भी बोल सकते हो, इलाट्रा भी बोल सकते हो। तो वन पेयर क्या हो गए? फोर विंग्स हो गए। टेगमिना इलाट्रा पूछा जाता है। थिक होते हैं, काइटिनियस होते हैं, डार्क होते हैं for protection of hind wings. Hind wings thin होते हैं, मेम्ब्रेनस होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, only for flight, only for flight, उड़ने में मदद करते हैं। ऊपर वाले विंग्स हटते हैं, नीचे वाले बाहर निकल जाते हैं, फ्लाइंग स्टार्ट। ठीक है, जब इसको प्रोटेक्ट करना होता है तो ऊपर वाले विंग्स लोअर विंग्स को प्रोटेक्ट करते हैं। तो प्रो में विंग्स नहीं होते, इसमें और इसमें, इसमें क्या बोलोगे? फोर विंग्स, और यहां पर हाइंड विंग्स, फोर विंग्स को टेगमिना इलाट्रा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं लेग। लेग हर सेगमेंट में वन वन पेयर होते हैं, हर सेगमेंट में, समझ रहे हो ना मेरी बात? हर सेगमेंट में वन वन पेयर होंगे। अगर मैं बात करता हूं लेग के पार्ट, अपना वाला पार्ट याद रख लो। हमारी जो पेल्विक बोन होती है ना, हाफ ऑफ पेल्विक को क्या बोलते हो? कॉक्सल। तो यहां पहला सेगमेंट क्या बोलोगे? कॉक्सा। फर्स्ट सेगमेंट को क्या बोलने वाले? कॉक्सा। समझ रहे हो? अब यहां एक एडिशनल बोन होती है, ठीक है, जो हमारे अंदर नहीं होती, ट्रोकेंटर, सबसे छोटी होती है, स्मॉलेस्ट ट्रोकेंटर, ये एक एडिशनल है। फिर अब यहां से चालू होगी हमारी फीमर, इसकी फीमर, हमारी टीबिया, इसकी टीबिया, हमारे अंदर टार्सस, समझ रहे हो, हमारे अंदर टार्सल, इसके पास टार्सस, हमारे अंदर एंकल में कितने टार्सल होते हैं? सेवन, इसके पास कितने टार्सस हैं? फाइव, फाइव, समझ रहे हो, फाइव सेगमेंट होते हैं टार्सस के अंदर, फाइव आगे, जिसमें जो लास्ट सेगमेंट होता है इसमें क्लॉ लगे होते हैं और एरोलियम लगा होता है फॉर वैक्यूम क्रिएटर, चढ़ने के लिए। याद हो गया ना? अपने से कंपाइल कर दोगे तुरंत याद हो जाएगा। क्लियर है? तो अब ये क्लियर हो गया हमारा विंग्स और लेग वाला पार्ट, यानी थोरेक्स वाला पार्ट। अब थोरेक्स के बाद हम आगे बढ़ते हैं एब्डोमेन। भाई एब्डोमेन में कितने सेगमेंट थे एडल्ट के अंदर? टेन सेगमेंट थे, ठीक है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है लास्ट के सेगमेंट, नाइन और टेन सेगमेंट। तो अगर मैं एब्डोमेन की बात करता हूं तो नाइन सेगमेंट पर वन पेयर स्ट्रक्चर होते हैं, टेन सेगमेंट पर भी वन पेयर स्ट्रक्चर होते हैं। पर जो नाइन सेगमेंट पर स्ट्रक्चर दे रखे हैं इनको बोलते हैं क्या? एनल स्टाइल। एनल स्टाइल जो ओनली और ओनली मेल के पास होते हैं, फीमेल में एनल स्टाइल नहीं होते। जबकि एनल सरसाई की बात करते हैं, ठीक है, ये मेल और फीमेल दोनों में होते हैं। तो अगर मैं इसको कंपाइल करूं बेटा तो आप कंपाइल कर सकते हो, anal style present only in male cockroach, जबकि अगर एनल सरसाई की बात करते हैं present in both sex, both sex मतलब मेल में भी होते हैं और फीमेल में भी होते हैं, ठीक है। ये अनसेगमेंटेड होते हैं जबकि ये टेन सेगमेंट से मिलके बने होते हैं, ठीक है। Anal style one pair, one pair unsegmented, कहां प्रेजेंट होते हैं? Present on ninth segment, ninth segment. जबकि एनल सरसाई की बात करते हैं, ये भी वन पेयर होते हैं, वन पेयर पर सेगमेंटेड होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं, दिख रहे होंगे सेगमेंटेड हैं, ठीक है। और प्रेजेंट कहां होते हैं? Present on tenth, tenth segment, दसवें सेगमेंट पर लगे होते हैं। और इनमें भी फिफ्टीन सेगमेंट होते हैं, फिफ्टीन सेगमेंट्स लगभग पंद्रह छोटे छोटे टुकड़ों के मिलने से बनते हैं, ठीक है, एनल, ठीक है। अब एनल स्टाइल का पर्पस क्या है? ये मेल के पास होते हैं, ड्यूरिंग कॉपुलेशन फीमेल वल्वा को ओपन करने में हेल्प करते हैं, समझ में आया ना? तो help in copulation, help in copulation, copulation में मदद करने का काम करते हैं। अच्छा, इनकी, इनकी खास बात क्या है? इनके पास साउंड रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, सेंसरी, सेंसरी नेचर के होते हैं या सेंसरी रिसेप्टर यहां प्रेजेंट होते हैं, समझो सेंसरी रिसेप्टर। मैंने बताया था ना कि अर्थ के नीचे, ठीक है, जो प्लेट्स में मूवमेंट होते हैं या अर्थ क्विक जो आते हैं उसका आइडेंटिफिकेशन भी इन्हीं की हेल्प से, ठीक है, हाईली सेंसिटिव होते हैं, सेंसरी नेचर के होते हैं, इनको आइडेंटिफाई हो जाता है, ठीक है। जो मेल में भी होते हैं और फीमेल में भी होते हैं, दोनों में होते हैं, टेन सेगमेंट पर लगे होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं, वन पेयर होते हैं, जबकि style only present in male, style only present in male, nine segment पर होते हैं, अनसेगमेंटेड होते हैं। ओके, अब इसके अलावा एब्डोमेन में और क्या होता है? Genitial Pouch. एब्डोमेन में और क्या होता है? Genitial Pouch. अगर Genitial Pouch की बात करते हैं ना तो ये फीमेल में भी होता है, मेल में भी होता है। फीमेल में Genitial Pouch का फॉर्मेशन सेवन, एट और नाइन वेंट्रल साइड पर, सेवन, एट और नाइन वेंट्रल साइड पर कौन सी प्लेट होती है? टर्गा, वेंट्रल टर्गा, टर्गा की फ्यूज होने से बनता है, जिसमें सेवेंथ सेगमेंट लार्ज होता है, बोट शेप होता है, एनसीईआरटी में दे रखा है और क्वेश्चन भी आता है, समझ गए ना। सेवेंथ लार्ज होगा, एट और नाइन फ्यूज होने से नीचे की साइड में वेंट्रल साइड में एक चैम्बर बन जाएगा। इस चैम्बर को Genitial Pouch बोलते हैं फीमेल के अंदर, ठीक है, जिसमें सेवेंथ सेगमेंट लार्ज और बोट शेप होता है। क्लियर है बिल्कुल। इसमें भी अगर एंटीरियर और पोस्टीरियर देखोगे ना तो एंटीरियर साइड पर फीमेल जेनिटल पोर की ओपनिंग होती है, स्पर्मेथिका की ओपनिंग होती है, कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग होती है, जबकि पोस्टीरियर साइड पर गोनापोफाइसिस होते हैं। सर कैसे, अगर आप दिखा दो तो बहुत बढ़िया होगा। हम बिल्कुल दिखाएँगे बेटा, ठीक है, बिल्कुल दिखाएँगे। अगर फीमेल में देखोगे तो फीमेल में ऊपर वाला पार्ट एंटीरियर हो गया, एंटीरियर, नीचे वाला पार्ट पोस्टीरियर हो गया। एंटीरियर वाले पार्ट पर फीमेल गोनोपोर की ओपनिंग देखने को मिल रही है, कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग देखने को मिल रही है, समझ रहे हो। स्पर्मेथिका की ओपनिंग भी देखने को मिल रही है, तीनों ओपनिंग है। जबकि पोस्टीरियर वाले पार्ट पर ध्यान से देखोगे यहां कुछ प्लेट है, काइटिन की प्लेट, क्या बोलते हैं इनको? गोनापोफाइसिस। तो फीमेल जो चैम्बर बनता है थ्री प्लेट के फ्यूज होने से, इसके एंटीरियर पोर्शन पर तीन ओपनिंग होती है, पोस्टीरियर पर सिर्फ गोनापोफाइसिस काइटिनियस प्लेट होते हैं, गोनापोफाइसिस काइटिनियस प्लेट होते हैं। क्लियर है बिल्कुल? क्लियर होना भी चाहिए, ठीक है। तो एंटीरियर पोस्टीरियर एकदम क्लियर है। ऐसे ही मेल में भी होता है। अगर मेल में हम बात करते हैं, मेल में बात करते हैं तो समझना, मेल में एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, एंटीरियर पर दो प्लेट होते हैं, नाइन्थ प्लस टेंथ, इनको क्या बोलेंगे? टर्गा। पोस्टीरियर साइड पर समझना मेरी बात, स्टर्ना, नीचे वेंट्रल साइड पर स्टर्ना होंगे, ठीक है, नाइन्थ स्टर्ना। ये फ्यूज होने से चैम्बर बनता है। ऐसे समझो ऊपर दो प्लेट थे, नीचे एक प्लेट, के फ्यूज होने से ये एक चैम्बर बनेगा, मेल चैम्बर, जिसमें एंटीरियर साइड पर नाइन और टेन और नीचे पोस्टीरियर का मतलब वेंट्रल साइड पर सिर्फ एक नाइन सेगमेंट होंगे, ठीक है। और यहां पर एनस होता है, एनस।
यानी ऊपर एंटीरियर साइड पर एनस होगा, ठीक है, टेन सेगमेंट में। तो इसको भी आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। तो इसका फॉर्मेशन, चैम्बर का फॉर्मेशन ऊपर नाइन और टेन और नीचे नाइन के फ्यूज होने से चैम्बर बन रहा है। इसमें भी अगर मैं एंटीरियर और पोस्टीरियर में डिवाइड करूं इसको, एंटीरियर और पोस्टीरियर, ठीक है, तो एंटीरियर साइड पर क्या होगा, एनस। पोस्टीरियर साइड पर कुछ काइटिन की प्लेट्स होते हैं, काइटिन की प्लेट्स होते हैं, मैं दिखा देता हूं इनको भी, गोनापोफाइसिस, ठीक है, ये काइटिन की प्लेट्स निकल रहे हैं, काइटिन की प्लेट्स निकल रहे हैं, ठीक है, इनको आप फेलोमियर्स भी बोल सकते हो, ठीक है, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया भी बोल सकते हो, ठीक है, फेलोमियर्स भी बोल सकते हो, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया भी बोल सकते हो। कहां होते हैं? पोस्टीरियर साइड पर नीचे। तो पोस्टीरियर एंड पर क्या होते हैं आपको? एक्सटर्नल जेनाइटेलिया या फेलोमियर्स भी बोल सकते हो। समझ गए? तो मेल चैम्बर और फीमेल चैम्बर एकदम ब्रेन में सेट होना चाहिए, ठीक है। फीमेल चैम्बर का फॉर्मेशन सेवन, एट और नाइन सेगमेंट पर, कहां पर? वेंट्रल साइड पर, ठीक है, यहां डोर्सल वेंट्रल का चक्कर नहीं, वेंट्रल साइड पर, ठीक है। जबकि मेल में समझना, ऊपर और नीचे में अंतर है, ऊपर की साइड में नाइन और टेन, नीचे की साइड में ओनली नाइन, टेन सेगमेंट नीचे की साइड होता ही नहीं है, तो ऊपर थोड़ा ब्रॉड होता है, नीचे नैरो होता है। चैम्बर कुछ इस तरीके से बनेगा, एंटीरियर पोस्टीरियर, एंटीरियर, समझ रहे ना मेरी बात, या ऐसे एंटीरियर पोस्टीरियर लिख करके डोर्सल वेंट्रल लिखो, यहां पर ज्यादा बेटर है, टर्गा स्टर्ना ऐसी कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। ऊपर कौन सा साइड हो गया? ऊपर, ऊपर डोर्सल, डोर्सल, नीचे वेंट्रल। वेंट्रल साइड पर एक ही प्लेट फ्यूज करेगी, स्टर्ना बोलते हैं, डोर्सल साइड पर टर्गा बोलते हैं, इसके मिलने से चैम्बर बनेगा, ठीक है। इसमें, इस चैम्बर में भी एंटीरियर पोस्टीरियर में डिवाइड कर दोगे तो एनस और एक्सटर्नल जेनाइटेलिया फेलोमियर्स आ गए। ये खत्म होता है पूरी की पूरी इसकी, समझ रहे हो, Morphology. अब बात करते हैं एनाटॉमी। एनाटॉमी में सिस्टम आते हैं, digestive system, respiratory system, circulatory system, nervous system, समझ रहे हो, और रिप्रोडक्टिव सिस्टम। क्लियर है? क्लियर कर लेते हैं इनको भी, फिनिश करते हैं। एलिमेंट्री कैनाल, डाइजेस्टिव सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो एलिमेंट्री कैनाल को कितने पार्ट में डिवाइड किया? थ्री पार्ट में। हमारी एलिमेंट्री कैनाल थ्री पार्ट में, fore gut, mid gut, hind gut. हमारी एलिमेंट्री कैनाल भी थ्री पार्ट में, fore gut, mid gut, hind gut. इसको भी डिवाइड कर दिया थ्री पार्ट में, fore gut, mid gut, hind gut, ठीक है।
अग्र मध्य पश्च, foregut, midgut, hindgut, clear है बिल्कुल। अब फोरगट की बात करते हैं, फोरगट ऊपर वाला पार्ट, हमारी फोरगट का ओरिजिन, हमारी फोरगट का ओरिजिन एक्टोडर्मल, हमारी हाइंडगट का ओरिजिन एक्टोडर्मल, समझना मेरी बात। और हमारी मिडगट का ओरिजिन एंडोडर्मल, समझ रहे हो ना। सेम इसका भी तो है ओरिजिन एक्टो, इसका भी ओरिजिन एक्टो, इसका ओरिजिन एंडोडर्मल। तो नो कंफ्यूजन, ठीक है, यहां तक कोई क्लियर, यहां तक कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब ध्यान रखना है, क्यूटिकल एक मजबूत लेयर होती है, क्यूटिकल, ठीक है, एक मजबूत लेयर होती है क्यूटिकल। अगर मैं क्यूटिकल की बात करता हूं तो जहां पर एक्टोडर्म होगी, जहां पर एक्टोडर्म होगी वहां क्यूटिकल होगी, जहां एक्टोडर्म नहीं होगी वहां क्यूटिकल नहीं होगी। तो समझना, यहां पर एक्टोडर्म है तो क्यूटिकल प्रेजेंट है, एक्टोडर्म है क्यूटिकल प्रेजेंट है, एक्टोडर्म नहीं है तो क्यूटिकल नहीं है, एब्सेंट है। क्लियर है बिल्कुल। तो ओरिजिन एक्टोडर्मल, ओरिजिन एक्टोडर्मल, ठीक है, cuticle present, cuticle present, origin endodermal तो क्यूटिकल एब्सेंट। क्लियर है बिल्कुल, ये क्वेश्चन बनता है। और अगर मैं फोरगट की बात करता हूं, कहां से कहां तक, माउथ से गिजार्ड, ठीक है, और हाइंडगट कहां से कहां तक, इलियम से रेक्टम। तो मिडिल वाला पार्ट क्या हो गया, मिड गट, इसको मीजेंटेरॉन भी बोलते हैं, मिड गट, या इसको हम मीजेंटेरॉन भी बोलते हैं, और एनसीईआरटी लिखती भी है मीजेंटेरॉन या मिड गट, समझ में आ गया, मीजेंटेरॉन या मिड गट, कुछ भी बोल सकते हो, मीजेंटेरॉन या मिड गट, मिड वाला पार्ट, ठीक है। तो अब एलिमेंट्री कैनाल के हिसाब से देखोगे तो यहां से फोरगट चलती है गिजार्ड तक, फिर मिडगट चलती है यहां तक, फिर ileum, colon, rectum, anus, hindgut. Clear बिल्कुल। अब इसकी अगर एक एक पार्ट की बात करते हैं, समझो भाई सलाइवरी ग्लैंड वन पेयर होते हैं, बाइलोब्ड होते हैं, जो only carbohydrate digestive enzyme release करना जानते हैं। कहां पर रिलीज करेंगे कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिव एंजाइम? आप बोलोगे इस छोटी सी ईसोफेगस से होते हुए क्रॉप में, समझ रहे हो। Continue carbohydrate digestive enzyme crop में रिलीज हो रहे हैं, क्रॉप में फूड स्टोर होता है जहां कार्बोहाइड्रेट का धीरे धीरे डाइजेशन होता रहता है, समझ रहे हो। तो यहां से फूड एंटर किया ईसोफेगस, ये ईसोफेगस थोड़ा फूल गई, क्रॉप, और क्रॉप के बाद एक छोटा सा चैम्बर बनता है, इसको गिजार्ड बोलते हैं, जिसमें काइटिनियस टीथ होते हैं जो फूड को अच्छे से ग्राइंड करते हैं, समझ रहे हो। खाया पिया, यहां पर कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन किया, फिर यहां ग्राइंडिंग कर दी अच्छे से, और ग्राइंडिंग के बाद फूड एंटर करता है मिड गट। मिड गट और फोरगट के जंक्शन पर कुछ आपको ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, क्या बोलते हैं इनको, हेपेटिक सिके।
Oesophagus, crop, gizzard, six chitinous teeth for grinding of food. Hepatic caeca six से लेकर के एट होते हैं, सिक्स से लेकर के एट होते हैं। क्या रिलीज करते हैं? ये कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन तीनों टाइप के डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज कर लेते हैं मिड गट में, यानी मिड गट में तीनों का डाइजेशन होता है। क्रॉप के अंदर ओनली कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होता है। क्लियर? बिल्कुल। तो फूड जब एंटर करता है मिड गट में तो कहीं ऐसा ना हो मिड गट को नुकसान हो जाए। क्यों? क्योंकि मिड गट में क्यूटिकल प्रोटेक्टिंग लेयर नहीं है। तो कौन प्रोटेक्ट करता है मिड गट को? तो फूड के अराउंड एक लेयर बनती है, ट्रांसपेरेंट परमेबल लेयर। क्या बोलते हैं इसको? पेरिट्रॉफिक लेयर, पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन। कौन बनाता है? Wall of midgut. Midgut की वॉल इस लेयर को बनाने का काम करती है। क्लियर है? बिल्कुल। तो मैंने लिख दिया, ठीक है। हेपेटिक सीके समझ में आ गया। पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन ध्यान रखना है। हेपेटिक सीके कहां प्रेजेंट होते हैं? Present between foregut and midgut, ठीक है। Peritrophic membrane secrete by wall of midgut, protect, protection के लिए होती है, ठीक है। प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन लेयर प्रेजेंट अराउंड, ठीक है, फूड, फूड के अराउंड प्रेजेंट होती है, ठीक है। परमेबल होती है फूड के लिए भी, एंजाइम के लिए भी, ठीक है, समझे। अब यहां फूड का प्रॉपर डाइजेशन होता है, होता है, होता है, होता है। अब यहां पर आपको कुछ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, इनको बोलते हैं मालपिगिन ट्यूब्यूल। हंड्रेड से लेकर वन फाइव जीरो होते हैं। एक्सक्रीशन का काम होता है। Present between midgut and hindgut के जंक्शन पर लगे होते हैं, मिडगट और हाइंडगट के जंक्शन पर। फाइनली इलियम, कोलोन और रेक्टम। रेक्टम में छोटे छोटे रेक्टल पेपिला होते हैं जो वाटर के एब्जॉर्प्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, फॉर एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। और वाटर का जब एब्जॉर्प्शन हो जाता है यहां से फाइनली अनडाइजेस्टेड फूड यहां से बाहर निकल जाता है। ये हो गया कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, कुछ भी नहीं बचा। समझ में आया ना? आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। बहुत सिंपल, सर्कुलेटरी सिस्टम किसी भी एनिमल का तीन चीजों के मिलने से बनता है, हार्ट, ब्लड और ब्लड वेसल्स। अगर क्लोज सिस्टम है, ओपन सिस्टम है तो ब्लड वेसल्स की जगह क्या होगा, एक कैविटी होगी, हीमोसील, समझ रहे हो। तो यहां पर भी हार्ट होता है पर न्यूरोजेनिक होता है। कैसा होगा? न्यूरोजेनिक, ठीक है, न्यूरोजेनिक हार्ट जिसमें थर्टीन चैम्बर होते हैं। इसका सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन टाइप का होता है, इसीलिए यहां पर ब्लड वेसल्स की जगह ब्लड कैविटी होती है, हीमोसील, समझ रहे हो। तो ब्लड कैविटी होती है हीमोसील। अगर ब्लड की बात करता हूं, ब्लड को हीमोलिम्फ बोलते हैं। इसमें रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होते, इसलिए कलर लेस होता है, समझ रहे हो। यानी ब्लड का कोई रोल नहीं है ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस में, रेस्पिरेटरी पिगमेंट ही नहीं है यहां पर, समझ गए ना मेरी बात। तो यहां तक एकदम क्लियर होगा। सर्कुलेटरी सिस्टम में तीन चीजें होती हैं, heart, blood, blood vessels. Heart thirteen chamber, neurogenic, neuron के थ्रू जनरेट होने वाला। हमारा हार्ट मायोजेनिक होता है, सेल्फ कॉन्ट्रैक्शन कैपेसिटी होती है। ब्लड हीमोलिम्फ, ब्लड हीमोलिम्फ कलरलेस होता है, लिम्फ आ गया क्योंकि रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होते, इसीलिए ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस में इसका कोई रोल नहीं है। ब्लड कैविटी हीमोसील, एनसीईआरटी में एक डायग्राम भी दे रखा है इसका, ठीक है। अगर हार्ट देखोगे 13 चैम्बर, हार्ट देखोगे 13 चैम्बर, 13 चैम्बर हार्ट है, 13 चैम्बर बने हुए हैं और हार्ट में एलरी मसल्स लगे होते हैं, 12 पेयर होते हैं। एलरी मसल्स कितने होते हैं? 12 पेयर होते हैं। आगे की साइड में एंटीरियर एरोटा होता है, एओटा। इस तरीके से इसका अरेंजमेंट होता है। डोर्सल हार्ट होता है या वेंट्रल पोजीशन क्या है हार्ट की? डोर्सल पोजीशन, ऊपर की साइड में होता है, ठीक है। Dorsal tubular heart, dorsal tubular 13 chambered, chambered heart होता है भाई। डोर्सल साइड में होता है, ट्यूबुलर होता है, 13 चैम्बर्ड होता है, जिसमें alary, alary muscles fan like structure होते हैं, 12 पेयर होते हैं, वो कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। फाइनली हम बात करते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी सिस्टम में ध्यान रखना है, छोटे छोटे सी ओपनिंग होती है लेटरल साइड पर। क्या बोलते हैं इन ओपनिंग को? स्पाइरिकल्स। क्या बोलते हैं इनको? स्पाइरिकल्स, ठीक है। तो नेटवर्क ऑफ ट्यूब्यूल, भाई Cockroach में अगर मैं बात करता हूं Cockroach के अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, तो क्या होता है? नेटवर्क ऑफ ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल का नेटवर्क होता है इन छोटी छोटी ओपनिंग के थ्रू। ट्यूब्यूल का एक नेटवर्क होता है जो डायरेक्ट टिश्यू के पास जा रहा है, डायरेक्ट टिश्यू के पास जा रहा है, समझ रहे हो ना? टिश्यू के पास डायरेक्ट जा रहा है नेटवर्क, ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात? तो इनको हम क्या बोलते हैं, समझना होगा आपको, इनको हम क्या बोलते हैं? स्पाइरिकल्स। क्या बोलते हैं बेटा? छोटी छोटी ओपनिंग, 10 पेयर होते हैं spiracles. Respiratory system consists of the network of trachea that open through 10 pair, 10 pair of small holes. क्या बोलते हैं इनको? स्पाइरिकल। ये क्वेश्चन आता है। अगर मैं नंबर ऑफ स्पाइरिकल्स की बात करता हूं, number of spiracles, number of spiracles 10 pair, जिसमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं 2 pair in thorax and 8 pair in abdomen. In abdomen 2 pair thorax में होते हैं और 8 पेयर एब्डोमेन में होते हैं। यही क्वेश्चन बनता है, बस ये समझ में आ गया, हो गया काम। क्वेश्चन यहीं से मिल जाएगा NEET के अंदर। पर इन्होंने थोड़ी सी कुछ बातें और डिटेल बताई हैं, मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। इन ओपनिंग को क्या बोलते हैं? स्पाइरिकल्स, ठीक है। कितने होते हैं स्पाइरिकल्स? 10 पेयर होते हैं, बता दिया मैंने अभी, 10 पेयर्स होते हैं। ये किससे जुड़े होते हैं? चैम्बर से। क्या बोलते हैं इसको? एट्रिया। ये एक ट्रैक से जुड़ा होता है, ट्रैकिया। ट्रैकिया एक छोटे छोटे ट्यूब्यूल में टूटती है, ठीक है, इनको ट्रैकियोल बोलते हैं, जो डायरेक्ट टिश्यू में जाके खुलते हैं, यानी एयर यहां से सीधी एंटर करके कहां जाती है? टिश्यू के पास। ऑक्सीजन डिफ्यूज होती है, CO2 सीधी बाहर निकल जाती है।
समझ रहे हो? एनसीईआरटी ये भी बोल रही है इन स्पाइरिकल्स की ओपनिंग को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर स्फिंक्टर होते हैं। क्या होते हैं? स्फिंक्टर, जो इनकी ओपनिंग को कंट्रोल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये स्पाइरिकल्स लेटरल साइड की जो प्लेट होती है प्लूरॉन, उसके ऊपर लगे होते हैं। समझ में आ गया? ठीक है, मैंने स्टार्टिंग में टर्गोस्टर्नल मसल्स बताए थे। टर्गोस्टर्नल मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो एयर बाहर निकलती है, रिलैक्स करते हैं तो एयर अंदर आती है। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो एक्सपायरेशन होता है, रिलैक्स करते हैं तो इंस्पायरेशन। ठीक है, तो ये थोड़ा एडिशनल हो गया, पर एनसीईआरटी को पूरा कवर कर रहा है। ठीक है, और क्वेश्चन यहां मिल जाएगा, thin branch tubes, tracheal tubes, ठीक है, carry oxygen from air to the body parts. The opening of spiracles is regulated by the sphincter, समझाई दिया मैंने। Exchange of gases take place at tracheoles by diffusion, by diffusion exchange of gases यहां हो रहा है। क्या हो रहा है? Diffusion, diffusion between tracheole और बॉडी टिश्यू। अब बात करते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो जैसे हमारा मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन किडनी है, ऐसे इसका भी main excretory organ Malpighian tubule है। Main excretory organ Malpighian tubule है। ठीक है, तो मेन जो मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो कौन है? मालपिगिन ट्यूब्यूल्स, मालपिगिन ट्यूब्यूल्स। समझ रहे हो ना मेरी बात? Excretion is performed by Malpighian tubules. Each tubules is lined by, भाई किससे लाइंड बाय होते हैं? ग्लैंडुलर एंड सिलिएटेड सेल्स। ठीक है, ऐसे कितने ट्यूब्यूल्स होते हैं? मैंने बताया था इसके अंदर 100 से लेकर के 150 ट्यूब्यूल्स होते हैं। 100 से लेकर के 150 ट्यूब्यूल्स होते हैं जो गट में खुलते हैं, मिड गट और हाइंड गट के जंक्शन पर होते हैं मालपिगिन ट्यूब्यूल। ठीक है, दे एब्जॉर्ब नाइट्रोजनस वेस्ट। अब मैं डायग्रामेटिकली भी दिखा देते हैं इसको। ठीक है, ये एक मालपिगिन ट्यूब्यूल मैंने बना दिया, ये गट है, हाइंड गट। ठीक है, बॉडी के टिश्यू जो एक्सक्रीटरी सबस्टेंस हीमोलिम्फ में रिलीज करते हैं, किस फॉर्म में रिलीज करते हैं? Potassium urate. ये पोटेशियम यूरेट धीरे से एब्जॉर्ब होकर ट्यूब्यूल में आता है, ट्यूब्यूल की एपिथेलियम में आता है, एपिथेलियम में पोटेशियम यूरेट कन्वर्ट होता है potassium bicarbonate and uric acid के अंदर। फिर ये पोटेशियम बाइकार्बोनेट और यूरिक एसिड इस ट्यूब्यूल में सीक्रेट कर दिए जाते हैं। बाइकार्बोनेट तो काम की चीज है ना, पीएच को मेंटेन करता है, तो बाइकार्बोनेट का एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, बाइकार्बोनेट का एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, आइंस और वाटर का भी एब्जॉर्प्शन हो जाएगा। यूरिक एसिड खतरनाक होता है, इसको हम गट में डाल देंगे। समझना, body tissue excretory substance uric acid की फॉर्म में रिलीज नहीं करते, पोटेशियम यूरेट की फॉर्म में रिलीज करते हैं। NEET में पूछा गया है, समझ रहे हो। हीमोलिम्फ के अंदर टिश्यू किस फॉर्म में एक्सक्रीटा को रिलीज करते हैं? Potassium urate.
मालपिगिन ट्यूब्यूल किस फॉर्म में एक्सक्रीटा को एब्जॉर्ब करता है? Potassium urate. मालपिगिन ट्यूब्यूल की जो ग्लैंडुलर सिलिएटेड एपिथेलियम है, ग्लैंडुलर सिलिएटेड एपिथेलियम है, किस फॉर्म में, समझना, इसको एब्जॉर्ब करती है पोटेशियम यूरेट। इस एपिथेलियम के अंदर कन्वर्ट होता है potassium urate convert into potassium bicarbonate and uric acid. फिर बाइकार्बोनेट एब्जॉर्ब हो जाते हैं और यूरिक एसिड रिलीज कर दिया जाता है। यानी कुछ पार्ट तो सीक्रेशन कर रहा है, कुछ पार्ट एब्जॉर्प्शन कर रहा है। फाइनली इसको क्या बोलते हैं? ऑस्मो रेगुलेशन। क्या बोलते हैं इसको? ऑस्मो रेगुलेशन। यानी हमारी किडनी भी ऑस्मो रेगुलेशन करना जानती है, Cockroach के मालपिगिन ट्यूब्यूल भी तो ऑस्मो रेगुलेशन करना जानते हैं। समझ रहे हो? ऑस्मो रेगुलेशन का मतलब है काम की चीजों को एब्जॉर्ब कर लेना और एक्सक्रीटा को निकाल देना। समझ में आया? ये हो गया कंप्लीट एक्सक्रीटरी सिस्टम। पर क्या मालपिगिन ट्यूब्यूल के अलावा अलग ऑर्गन भी होते हैं Cockroach के पास एक्सक्रीशन के लिए? जैसे हमारे पास स्वेटिंग के थ्रू भी होता है, सलाइवा के थ्रू भी होता है, लंग्स के थ्रू भी होता है। समझ रहे हो? ऐसे ही Cockroach के पास और भी चीजें हैं। क्या-क्या चीजें हैं? ठीक है, अब समझना भाई किस नेचर का है, यूरिकोटेलिक, क्योंकि यूरिक एसिड रिलीज करता है। इसके अलावा और एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या होते हैं? फैट बॉडीज होते हैं। इसके अलावा और क्या होते हैं? नेफ्रोसाइट होते हैं। और क्या होते हैं? यूरिकोज ग्लैंड होते हैं। समझ रहे हो? ये तीन एडिशनल चीजें और हैं Cockroach के पास जो एक्सक्रीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें क्वेश्चन आता है uricose gland. Uricose gland only present in male cockroach, only, only present in male, only male cockroach. Uricose gland only present in male cockroach, ध्यान रखना है। फीमेल Cockroach में यूरिकोज ग्लैंड नहीं होते क्योंकि रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है। समझ में आया? फिनिश, इतना ही है। फाइनली नर्वस सिस्टम, भाई नर्वस सिस्टम दो चीजों के मिलने से बनता है, ब्रेन और हमारे लिए, हमारे किसमें, क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड, पर ये तो इन्वर्टिब्रेट है तो नर्व कॉर्ड होगी, स्पाइनल कॉर्ड नहीं होगी, तो ब्रेन और नर्व कॉर्ड। ठीक है, ब्रेन को क्या बोलते हैं? इसके ब्रेन को सुप्रा ईसोफेगल गैंग्लिया। भाई ईसोफेगस के ऊपर एक बड़ा सा गैंग्लिया होता है, उसी को हमने ब्रेन बोल दिया। सुप्रा ईसोफेगस के ऊपर सुप्रा ईसोफेगल गैंग्लिया, और ईसोफेगस के नीचे छोटे छोटे गैंग्लिया होते हैं, नाइन गैंग्लिया। ठीक है, जिसको क्या कहते हैं? नर्व कॉर्ड बनाते हैं। नाइन गैंग्लिया होते हैं, three ganglia in thorax, six ganglia in abdomen. ये क्वेश्चन बनता है। नर्व कॉर्ड Cockroach में वेंट्रल होती है, डोर्सल? भाई Cockroach में तो वेंट्रल होती है। ऑल इन्वर्टिब्रेट में नर्व कॉर्ड वेंट्रल होती है, वर्टिब्रेट में डोर्सल होती है। समझ रहे हो ना मेरी बात? भाई इन्वर्टिब्रेट में डबल होती है, हमारे अंदर सिंगल होती है। इन्वर्टिब्रेट में सॉलिड होती है, हमारे अंदर हॉलो होती है जिसमें एक लिक्विड होता है, सीएसएफ।
समझ में आया? ये हो गया नर्वस सिस्टम। अब फाइनल बात आती है रिप्रोडक्टिव सिस्टम। रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो काम का है, समझो भाई, इसके पास भी क्या है? टेस्टीज। कितने हैं? One pair testes, one pair testes जिसमें लोब्स होते हैं। सीधा आ जाओ, टेस्टीज कितने होते हैं? One pair, three to four lobe होते हैं। टेस्टीज में क्या बनता है? स्पर्म। टेस्टीज में क्या बनता है? स्पर्म। ये स्पर्म यहां से होते हुए एक डक्ट दिख रही ना, इसको बोलते हैं वास डिफरेंस। वास डिफरेंस क्या बोलते हैं इसको? वास डिफरेंस। वास डिफरेंस से तो स्पर्म का एंटर करते हैं इस ग्लैंड के अंदर, इस ग्लैंड के अंदर। इसको बोलते हैं मशरूम ग्लैंड। फ्लावर लाइक दिख रही है ना, मशरूम ग्लैंड। क्या बोलते हैं इसको? मशरूम ग्लैंड, जो सिक्स और सेवन सेगमेंट को कवर करती है। मशरूम ग्लैंड सिक्स और सेवन सेगमेंट को कवर करती है। अब मशरूम ग्लैंड का फॉर्मेशन किस किस के मिलने से होता है पूछा जाता है। तीन चीजों के मिलने से होता है। ये तो दिख रहे हैं बाहर लॉन्ग ट्यूब्यूल, बीच में दिख रहे हैं शॉर्ट ट्यूब्यूल, और नीचे की साइड में होते हैं seminal vesicle. Small tubule, long tubule, seminal vesicle, तीनों के मिलने से मशरूम ग्लैंड बनते हैं। समझ में आ गया? आ गया। तो सर इनका काम क्या है? लॉन्ग स्मॉल सेमिनल वेसाइकल। सबसे पहले स्पर्म एंटर करते हैं इन लॉन्ग ट्यूब्यूल के पास। लॉन्ग ट्यूब्यूल एक पैकेट बनाते हैं, इस पैकेट को स्पर्मेटोफोर बोलते हैं, जिसकी तीन लेयर होती हैं। पहली लेयर कौन बनाएगी? लॉन्ग ट्यूब्यूल। तो secretion of inner layer of spermatophore, spermatophore sperm को बियर करने वाला थैला, ठीक है। तो लॉन्ग ट्यूब्यूल सबसे अंदर की लेयर बनाती है, ठीक है। फिर शॉर्ट ट्यूब्यूल क्या काम करते हैं? इसमें स्पर्म को फिल करके नरिशमेंट भर देते हैं स्पर्म के लिए, fill nutrition in spermatophore. Seminal vesicle क्या काम करते हैं? इस एक लेयर वाले थैले को अपने अंदर इकट्ठा कर लेते हैं, स्टोरेज ऑफ स्पर्म स्पर्मेटोफोर। इन तीनों के फंक्शन समझ में आ गया, तीनों के मिलने से मशरूम ग्लैंड बन गई, समझ में आ गया, ठीक है। अब एक लेयर वाला थैला इस डक्ट से निकलता हुआ नीचे आता है। डक्ट को क्या बोलते हैं? इजैक्यूलेटरी डक्ट। क्या बोलते हैं इसको? इजैक्यूलेटरी डक्ट। इजैक्यूलेटरी डक्ट क्या काम करती है? एक लेयर वाले थैले के ऊपर एक लेयर और बना देती है, इसको मिडिल लेयर बोलते हैं। तो इजैक्यूलेटरी डक्ट क्या करती है? Secrete middle layer of spermatophore. दो लेयर बन गए। अब दो लेयर वाला थैला जब नीचे आता है, दो लेयर वाला थैला जब नीचे आता है, दो लेयर, एक और एक दो। अब तीसरी लेयर कहां से बनेगी? देखो ऊपर ग्लैंड दिख रहे हैं, छोटे से ग्लैंड, ग्लैंड तो दिख रहे हैं, ठीक है, इनकी डक्ट ये आ रही है, इसको बोलते हैं phallic gland, secrete outer layer of spermatophore. तब ये यहां से एक लेयर और रिलीज कर देते हैं, तब स्पर्मेटोफोर की तीन लेयर बन जाती है।
सबसे अंदर की लेयर किसने बनाई? लॉन्ग ट्यूब्यूल ने। मिडिल लेयर किसने बनाई? ध्यान रखना है इजैक्यूलेटरी डक्ट। आउटर लेयर किसने बनाई? Phallic gland. तब ये तीन लेयर वाला पैकेट जिसमें स्पर्म भरे हुए हैं, कॉपुलेशन के दौरान इन छोटे छोटे एक्सटर्नल जेनाइटेलिया, जिनको आप फेलोमियर्स भी बोल सकते हो, ठीक है, लेफ्ट राइट वेंट्रल सूडोपेनिस, इनकी हेल्प से फीमेल चैम्बर में ट्रांसफर कर दिया जाता है, फीमेल चैम्बर में ट्रांसफर कर दिया जाता है। समझ रहे हो ना मेरी बात? तो फीमेल चैम्बर में ट्रांसफर कर दिया जाता है, समझ में आ गया यहां तक, ठीक है। फीमेल चैम्बर का मतलब है Genitial Pouch, male Genitial Pouch 9 10 dorsal और 9 वेंट्रल बता चुका हूं। अगर फीमेल की बात करते हैं, फीमेल भी देख लो, फीमेल में वन पेयर ओवरी होते हैं और ईच ओवरी में एट, एट, समझ रहे हो, ईच ओवरी कंटेन एट ओवरियोल, तो दोनों में कितने होंगे? 16 ओवरियोल, समझ रहे हो। और हर ओवरियोल में ऐसे लाइनों से लगे होते हैं ओवा, हर ओवरियोल में लाइनों से लगे हुए हैं ओवा, समझ रहे हो। तो ऐसे ही एट इधर होते हैं, एट इधर होते हैं, क्लियर है। तो ओवरी वन पेयर होते हैं, टू टू सिक्स सेगमेंट को कवर करते हैं, ठीक है। Each contain eight ovariole, total eight plus eight sixteen ovariole हो गए, ठीक है, सिक्सटीन हो गए। इनके मिलने से कॉमन डक्ट बनती है, ठीक है, ओविडक्ट बोलते हैं। ओविडक्ट के मिलने से कॉमन डक्ट बनती है, इसको वजाइना बोल सकते हो। सेवेंथ सेगमेंट पर वजाइना होती है। अब वजाइना कहां खुलती है? एक छोटी सी ओपनिंग, इसको बोलते हैं क्या? फीमेल गोनोपोर। इस ओपनिंग को क्या बोलते हैं? फीमेल गोनोपोर। ये कहां खुलती है? फीमेल चैम्बर में खुलती है, ठीक है। इसके अलावा यहां पर एक छोटी सी ग्लैंड और है जो बायलोब्ड होती है। क्या ग्लैंड, क्या बोलते हैं इसको? स्पर्मेथिका। वन पेयर होते हैं, वन एंड वन पेयर होते हैं, सिक्स सेगमेंट पर लगे होते हैं। जब मेल कॉपुलेशन होता है तो स्पर्मेटोफोर इसी में फंस जाता है और सारे स्पर्म इसके अंदर भर जाते हैं, सारे स्पर्म इन दोनों के अंदर भर जाते हैं, ठीक है। स्पर्मेथिका स्पर्म को रिसीव करने वाली, समझ रहे हो, पैकेट सिक्स सेगमेंट पर होती है, ठीक है। अब यहां दिख रहे हैं आपको कोलेटरल ग्लैंड, ये दिख रहे हैं branch like structure collateral gland, ये भी एंटीरियर पार्ट पर होते हैं, यानी चैम्बर के एंटीरियर पार्ट पर कोलेटरल ग्लैंड है, स्पर्मेथिका है और फीमेल गोनोपोर है। जबकि पोस्टीरियर पार्ट पर आपको छोटे छोटे प्लेट देखने को मिल रहे हैं, इनको हम गोनापोफाइसिस बोलते हैं, समझ रहे हो। कोलेटरल ग्लैंड की बात करते हैं, ये एक पैकेट रिलीज करते हैं, इसको ऊथिका बोलते हैं, ठीक है। और फीमेल चैम्बर सेवन एट नाइन सेगमेंट के मिलने से बनता है। अब ऊथिका का काम क्या होता है समझाता हूं, देखो समझो, समझना होगा यहां पर। ये फीमेल ओवरी।
और ये ओविडक्ट, ऐसी फीमेल दूसरी ओवरी और इसकी भी ओविडक्ट आई यहां से, ये मिलने से कॉमन डक्ट बनी, ये कॉमन डक्ट बनी, समझना मेरी बात। अब यहां जो चैम्बर है क्या बोलने वाले हैं इसको, female genital chamber. Female genital chamber के अंदर समझना सबसे पहले क्या होगा, ये कोलेटरल ग्लैंड थे यहां पर, ये कोलेटरल ग्लैंड, एक कोलेटरल ग्लैंड इधर दिखा दो आप, कोलेटरल ग्लैंड ब्रांचिंग नेचर के हो गए, ब्रांचिंग पैटर्न हो गया इनके अंदर। तो ये एक पैकेट रिलीज करते हैं, इसको क्या बोलते हैं, ऊथिका। ये क्या बनाएंगे, ऊथिका, ये बना दिया ऊथिका। समझने की कोशिश करना, ठीक है। अब क्या होगा, यहां छोटे छोटे ओवरियोल हैं, ओवरियोल हैं, तो यहां से कौन आएंगे, एग, यहां से कौन आएंगे, एग, तो यहां पर कौन आ गए, ओवा, एग का मतलब ओवा, ठीक है। और यहां पर मैंने बताया था क्या थी, स्पर्मेथिका, इसमें कौन भरे हुए हैं, स्पर्म, यहां से कौन आएंगे, स्पर्म, ठीक है। स्पर्म और ओवा, ओवरी से ओवा आ रहे हैं, यहां से स्पर्म आ रहे हैं इस पैकेट के अंदर, समझ रहे हो। अब यहां पर, यहां पर इस तरीके से प्लेट बने हुए हैं, यहां पर इस तरीके से कुछ प्लेट्स बने हुए हैं, इनको ठीक है फेलोमियर्स बोल सकते हो। ये प्लेट क्या करते हैं, इन ऊथिका को नीचे नीचे निकालते हैं ऐसे और ऐसे जोड़ देते हैं इनके एंड को, ऐसे जोड़ देते हैं। इसमें कितने एग होते हैं, eight, one two three four, one two three four, ऐसे ही one two three four, one two three four, ऐसे एग को ये रिलीज करती है। कितने एग रिलीज कर लेती है ऐसे, नौ से दस ऊथिका, ओ थिका, नौ से दस ऊथिका फीमेल रिलीज करती है, जिसमें लगभग लगभग एट एग ऊपर होते हैं, लगभग एट एग नीचे होते हैं। टोटल एनसीईआरटी बोलती है ये लगभग 14 से लेकर के 16 एग इसके अंदर होते हैं, समझ रहे हो ना मेरी बात। और जिसकी लेंथ भी एनसीईआरटी ने दे रखी है, कितनी दे रखी है, एट एम एम, इतनी इसकी लेंथ होती है। तो ऐसे ही ऊथिका जिसके अंदर एग होते हैं दो रो में, एट और एट, समझ रहे हो, फीमेल रिलीज करती है। कोलेटरल ग्लैंड का काम है ऊथिका बनाना, स्पर्मेथिका का काम है स्पर्म रिलीज करना। यहां से ओवा आते हैं और ये इसको नीचे लेआउट कर देते हैं। तो ऐसे लगभग nine to ten ootheca female release कर लेती है। फाइनली Development, भाई मेटामॉर्फोसिस कैसे होगी, इनकम्प्लीट। इसको बोलते हैं paurometabolous type of metamorphosis. Paurometabolous का मतलब होता है धीमे धीमे ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस, एक साल लगता है इसके अंदर। होगा क्या भाई, एग, एग से कौन निकलेगा, छोटा सा निम्फ, जुवेनाइल, नन्नू मुन्नू, समझ रहे ना मेरी बात। एक साल के अंदर तेरह बार मोल्टिंग होगी, तब बनेगा इमेगो एडल्ट, एक साल के अंदर, ठीक है। अंतर क्या होता है, दोनों देखने में एक जैसे होते हैं, यहां लार्वा नहीं होता, तभी तो पॉरोमेटाबोलस टाइप ऑफ मेटामॉर्फोसिस है।
ट्रू मेटामॉर्फोसिस नहीं है। अगर ट्रू मेटामॉर्फोसिस होती तो लार्वा होता, समझ रहे हो? यहाँ जुवेनाइल है, बच्चा और बड़ा देखने में एक जैसे हैं, छोटे छोटे Cockroach और बड़े Cockroach देखने में एक जैसे होते हैं ना। अंतर सिर्फ क्या होता है, गोनैड्स और विंग्स, गोनैड्स और विंग्स यहां नहीं होते, सिर्फ विंग्स पैड प्रेजेंट होते हैं। समझना मेरी बात, विंग्स पैड प्रेजेंट होते हैं पर विंग्स एब्सेंट होते हैं। गोनैड्स और विंग्स एब्सेंट होते हैं, विंग पैड्स प्रेजेंट होते हैं, समझ रहे हो? यही विंग पैड जब 12 मेटामॉर्फोसिस, 12 मोल्टिंग कंप्लीट होंगे, 13 मोल्टिंग होंगे, तो तेरहवें मोल्टिंग के अंदर ये विंग पैड विंग में कन्वर्ट हो जाएंगे और गोनेड्स का फॉर्मेशन हो जाएगा। यानी लगभग 13 बार मोल्टिंग होगी एक साल में। मोल्टिंग समझते हो? मोल्टिंग का मतलब होता है आउटर लेयर का हटना। जैसे साइज बढ़ता है ना, ऊपर का कवच हट जाता है, और साइज बढ़ता है, ऊपर का कवच हट जाता है, और साइज बढ़ता है, ऊपर का कवच हट जाता है, इसी को मोल्टिंग बोलते हैं। जैसे सांप अपनी लेयर को हटाता है ना, कैंचुली हटाना कहते हैं, लाइक अ मोल्टिंग, ये अपने कवच को, काइटिनियस एक्सोस्केलेटन को हटाता है। तो एक साल में 13 बार मोल्टिंग होती है जिसके अंदर गोनैड्स और विंग का फॉर्मेशन हो जाता है। ये कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस हुई, इसको बोलते हैं, सॉरी ये मेटामॉर्फोसिस हुई जो इनकम्प्लीट टाइप है क्योंकि लार्वा नहीं है, इसको बोलते हैं पैरोमेटाबोलस टाइप ऑफ मेटामॉर्फोसिस। धीमी गति से होती है, एक साल में होती है, समझे? तो ये होता है आपका Cockroach का एंड। समझ में आई बेटा? Thank you, all the best. बस ऐसे ही प्यार बनाए रखना, जोश और जुनून से कम से कम टाइम के अंदर आपके ब्रेन में सेट करते रहेंगे। Thank you, all the best.